Hello my YouTube family, Radhe Radhe. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे। आप सभी का welcome है आपके अपने Sunita Sharma vlog पर। तो मैं बहन के घर से आ गई हूँ घर पर, और बुआ जी बहुत ज़्यादा मना कर रही थी, फ़ोन कर रही थी बार बार कि घर पे आ जाना, लेकिन फिर मैंने सोचा रात को ना इतना मतलब उस दिन कम कोहरा था और अगले दिन सुबह को फिर बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो इस वजह से मैंने कहा इससे तो रात को ही चलते हैं। और सुबह को फिर बहुत मतलब लेट हो जाता है, जाऊंगी फिर किसी दिन जाऊंगी बुआ जी के पास रुकने के लिए एक दिन, लेकिन अभी मैं आ गई थी। फिर वही लग रहा था कि रात में सुबह को जाके बहुत ज़्यादा कोहरा होगा, अभी फिर भी ठीक है, अभी ज़्यादा नहीं है, तो इस वजह से हम रात को ही आ गए थे बर्थडे में से। और सब बहुत अच्छा लगा वहाँ जाकर, वहाँ सबसे मिलकर, क्योंकि मैं तो पहली बार ही गई थी बहन के घर पर। वैसे मिल चुकी हूँ सबसे, शादी में भी मिली थी, बाद में भी मिली हूँ, लेकिन वहाँ पे जाकर बहुत अच्छा लगा। और जो सुंदरकांड का पाठ हुआ ना, बहुत ही अच्छा हुआ। मैंने वीडियो तो काफ़ी बनाई थी, लेकिन वही होता है ना कि ज़्यादातर सब लोग कोई पसंद करता कोई नहीं करता, तो इस वजह से मैंने बहुत कम शेयर की वीडियो में। जो डांस वगैरह थे थोड़े बहुत वही शेयर किए, बाकी नहीं की। बाकी मेरे पास रखी हुई हैं वीडियो, जैसे जो सुंदरकांड हुआ है ना, और बहुत अच्छे से हुआ था वहाँ पर, बहुत अच्छा लगा वहाँ जाकर, बहुत अच्छा खाना पीना, बर्थडे भी बहुत है, और बाबू से मिलके तो बहुत ही अच्छा लगा क्योंकि बहुत प्यारी सी है, आप लोगों ने देखी है तो। और उसके लिए बहुत सारे सबने कमेंट किए हैप्पी बर्थडे, तो उसके लिए बहुत बहुत thank you आप सभी का। और बर्थडे सबने भी बर्थडे विश किया, क्योंकि मैंने स्टेटस पे भी लगा रखा था और इंस्टाग्राम पर भी लगा रखा था, सब जगह मतलब उसके लिए विशेज आई। बहुत अच्छा लगता है बच्चों के को आप लोग इतना प्यार देते हो तो। तो अभी घर पर आ गए हैं तो वही अपना डेली रूटीन चलेगा, और वहाँ से आकर तो चलिए अब चलते हैं।
अभी मैं काट लेती हूँ धनिया, क्योंकि धनिया को मुझे रखना है स्टोर करके फ्रिज में, तो इसको एक, कम से कम एक हफ्ते के लिए इसको चला सकते हैं। तो मैं आराम से इस तरीके से मतलब कट करके रख लेती हूँ डब्बे में, एयर टाइट डब्बे में किसी में, और भर के रख लेती हूँ काट कर। तो हमें ना जब सब्जी बनाते हैं तो उस समय हमें प्रॉब्लम नहीं होती कि धनिया मतलब काटना है, बीनना है, उसको साफ़ करके रख देते हैं ना, तो फिर ज़्यादा परेशानी नहीं होती कि सब्जी में कभी भी निकाल के डाल लो। और आजकल तो धनिया जो है बहुत अच्छा आ रहा है, इसकी सब्जी भी बहुत अच्छी बनती है, और इस डाल के तो खैर अच्छी लगती है, ये सारी सब्जियों में अच्छा लगता है। तो इस तरीके से मैं जो है बारीक बारीक कट करके और डब्बे में भर के रख लेती हूँ। तो काफ़ी टाइम के लिए ये चल जाता है, कई दिनों के लिए चल जाता है। तो देखो मैंने सारा धनिया पहले ही साफ़ कर लिया था इसको अच्छे से और उसके बाद में कट कर लिया। और ये एक लिया है मैंने डब्बा, तो सूखा हुआ डब्बा है, गीला नहीं है, और धनिया भी सूखा जैसा ही है, मतलब काटने में थोड़ा हल्का सा हो जाता है, लेकिन ये फिर ख़राब नहीं होगा। और इसको मैं भर के रख लूँगी इस तरीके से डब्बे में, और बाकी थोड़ा बहुत जो बच जाएगा ना उसको मैं सब्जी के लिए बचा कर रखूँगी, बाकी डब्बे में रख दूँगी, क्योंकि अभी मुझे सब्जी भी बनानी है और मुझे आटा भी लगाना है। तो बथुए का आटा लगाऊँगी आज मैं, और बथुआ भी मैंने साफ़ करके रख लिया है, तो उसका मुझे लगाना है आटा। तो मैंने कहा चलो ये कर लेती हूँ, और उसके बाद मुझे रायता भी बनाना है आज। तो बथुए का तो दोनों चीज़ें बनाऊँगी, रायता भी बनाऊँगी और आटा भी लगा लूँगी। तो ये जो धनिया है ना, इसको मैं आटे में भी थोड़ा सा डाल लेती हूँ, बहुत अच्छी खुशबू आती है अगर आटे में आप बनाते हो, रोटियाँ बनाते हो, इसकी रोटी पराठे कुछ भी बना सकते हो। तो मैं कच्चा ही कट करके डालती हूँ ज़्यादातर, तो कच्चे में हमारे बहुत अच्छी होती है। और बाकी ये सब्जियाँ निकाल के रखी हैं, ये बैगन तो जो है ख़राब है तो इसको काट के डाल दूँगी अलग, और बाकी गोभी आलू की सब्ज़ी बनाऊँगी। और इधर देखो बथुआ साफ़ करके रखा है मैंने, इसको भी मैं थोड़ा सा जितनी ज़रूरत है ना पर मतलब आटे के लिए उतना तो मैं काट लूँगी, बाकी मैं बॉईल करूँगी पानी में। तो भगोने में पानी रख दिया मैंने इस तरीके से, और इसी में बॉयल एक उबाल लगा के बहुत अच्छे से ये उबल जाएगा। और साइड में मैं सब्जी भी बना लूँगी, जैसे कि मैंने बताया आलू वगैरह कट कर लिए मैंने, गोभी भी कट कर ली, और थोड़ी सी मटर डाल के यहाँ पर बना ली है मैंने गोभी आलू की सब्जी, जो कि सर्दियों में गोभी आलू की सब्जी के साथ और रायता मिल जाए <laughs> फिर तो बहुत ही अच्छा लगता है। काफ़ी टाइम बाद रायता बना रही हूँ मैं, क्योंकि ठंड की वजह से कम बना रही हूँ, लेकिन बथुआ का रायता जो है गर्म होता है, तो इस वजह से मैंने बना लिया है। मैंने कहा बच्चे भी खुश हो जाएंगे रायता देखकर, क्योंकि रायता बच्चों को पसंद है, लेकिन आजकल ठंड की वजह से कम बना रही हूँ मैं। और अभी बना लेती हूँ मैं रोटियाँ गर्मा गर्म, तो सबको अब खाना दे दूँगी। देखो रायता बहुत टेस्टी सा रायता जो है बनकर तैयार हो चुका है, बहुत अच्छा बना, सब्जी भी बहुत टेस्टी सी, धनिया पत्ती डाल दी है ऊपर से, और सबका खाना लगा के, और उसके बाद जो है और भी बाकी काम करने हैं, किचन के काम ख़त्म करने के बाद, लेकिन पहले खाना वाना खाऊंगी, पूरी किचन साफ़ करूंगी और उसके बाद करूंगी मैं दूसरा काम, तो वो आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने बनाए लड्डू, जो कि लड्डू बनाए मैंने बहुत टेस्टी से लड्डू, और अगर पसंद आए वीडियो तो आप वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कीजिएगा चैनल को। तो देखिए लड्डू जो है बन चुके हैं।
और तो अभी देखा आप लोगों ने, मैंने बनाए लड्डू काम वाम ख़त्म करने के बाद, क्योंकि संक्रांति पर इस बार नहीं बन पाए थे तो इस वजह से मैंने सोचा अब बना लेते हैं थोड़े से लड्डू। और recipe आप लोगों से शेयर नहीं की क्योंकि बहुत लेट हो जाता है, अगर हम recipe शेयर करते हैं ना तो उससे डबल टाइम लगता है वीडियो बनाने में, और कुछ भी चीज़ें बनाते हैं तो थोड़ा सा टाइम और बढ़ जाता है, तो ये लगता है कि जल्दी जल्दी चलो ये चीज़ें बना लो। लेकिन आप लोगों को दिखा दिया मैंने, recipe मैं पहले शेयर कर चुकी हूँ, तो आपको अगर चाहिए तो आप देख सकते हो कि मैं लड्डू कैसे बनाती हूँ। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करूँगी, मिलूँगी एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।